तो ये design दोस्तों हमारा जो है तैयार हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना लेंगे और उसके बाद दोस्तों इसे आप जहाँ भी रखना चाहें आप इस तरह से रख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपका जो है फिजिक्स वाला जैसा thumbnail बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, इसे एक्सपोर्ट कर लेना है। एक्सपोर्ट करने के लिए दोस्तों आपको फाइल के ऊपर क्लिक करना है। Then दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सपोर्ट, आपको एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। चेंज फाइल के ऊपर दोस्तों क्लिक कर लेना है और then दोस्तों आप यहाँ से पीएनजी फॉर्मेट सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से डेस्कटॉप सेलेक्ट करेंगे। आप इसका जो भी नाम देना चाहें आप इस तरह से इसका नाम दे देंगे और सेव के ऊपर क्लिक करके दोस्तों आपको जस्ट this one कर देना है। इतना करते ही दोस्तों आपका thumbnail बनके रेडी हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से इसे ओपन करके देख सकते हैं कि आपका thumbnail जो है किस तरह का बना है।
तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि यही वो thumbnail है जिसे देख करके हमें जो है एक ऐसा ही thumbnail क्रिएट करना है और ये हम कैसे कर सकते हैं, यही सब कुछ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। ठीक है, तो इसे हम ऐसे ही ओपन करके रखेंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग इसे मिनिमाइज करेंगे। और thumbnail बनाने के लिए दोस्तों मैं PowerPoint का यूज करता हूँ। ठीक है, मुझे फोटोशॉप उतने अच्छे से नहीं आता है तो मैं दोस्तों इन कामों के लिए PowerPoint का यूज करता हूँ और PowerPoint में भी दोस्तों अच्छी क्वालिटी के thumbnail बन जाता है। मेरे चैनल पे दोस्तों आप जितने भी thumbnail देखते हैं मैं सारे thumbnail PowerPoint में ही बनाता हूँ, तो ये भी दोस्तों मैं PowerPoint में ही बनाऊंगा। ठीक है, तो यहाँ से मैं ब्लैंक स्लाइड सेलेक्ट करूँगा और उसके बाद दोस्तों लेआउट में जा कर के यहाँ से मैं ब्लैंक सेलेक्ट करूँगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों मैं इंसर्ट पे क्लिक करूँगा, पिक्चर में जाऊँगा, this PC select करूँगा और उसके बाद दोस्तों वो जो thumbnail है वो हमारा डेस्कटॉप पे है, डेस्कटॉप पे जाऊंगा, यहाँ से thumbnail को सेलेक्ट करूंगा और इसे मैं यहाँ पे इंसर्ट करवा दूंगा और उसके बाद दोस्तों इसे मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से रख लूँगा। ठीक है, सामने ये हमारा रहेगा, तो इससे दोस्तों हमें जो है चीज़ें क्रिएट करने में आसानी होगी। ठीक है, अब दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ से एक छोटा सा शेप सेलेक्ट करना है और यहाँ पे मुझे इस तरह से क्रिएट कर लेना है। और फिर दोस्तों हम लोग से फिल में जाएंगे, यहाँ से आई ड्रॉपर लेंगे और then दोस्तों हम लोग जो है यहाँ से कलर पिक कर लेंगे, शेप आउटलाइन में जाएंगे, नो आउटलाइन कर देंगे, तो यही कलर दोस्तों यहाँ पे ये हमारा आ जाएगा। फिर इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसका डुप्लीकेट बना लेंगे और डुप्लीकेट बनाने के लिए दोस्तों हम लोग कंट्रोल डी का यूज करेंगे। फिर इसे सेलेक्ट करेंगे, से फिल में जाएंगे, आई ड्रॉपर लेंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग ये वाला कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, और शेप आउटलाइन में जा करके नो आउटलाइन कर देंगे। ठीक है, तो ये दो कलर इसमें यूज हुए हैं, बाकी इसमें एक वाइट यूज हुआ है और रेड यूज हुआ है।
ठीक है, तो चलिए इसे भी मैं क्रिएट कर ही लेता हूँ। इसे भी मैं सेलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल डी से डुप्लीकेट करता हूँ और इसे मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। सेव फिल में जाऊँगा और इसमें दोस्तों मैं व्हाइट कलर फिल करा दूंगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों मैं कंट्रोल डी से डुप्लीकेट बनाऊंगा और सेव फिल में जाऊंगा, आई ड्रॉपर लूंगा और यहाँ से दोस्तों ये वाला रेड कलर मैं इसमें
लगा दूंगा कुछ इस तरह से, ठीक है।
तो दोस्तों हमें पता चल गया है कि हमें किस तरह का डिजाइन बनाना है और इसमें कौन-कौन से कलर यूज हुए हैं, इसका दोस्तों हमने यहाँ पे कुछ इस तरह से बना लिया है। अब दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर राइट क्लिक करूँगा और इसका एक डुप्लीकेट बना लूँगा और then दोस्तों ये जो हमारा डिजाइन है इसे मैं डिलीट कर दूंगा। ऊपर वाले स्लाइड में इसे हम लोग रखेंगे देखने के लिए, लेकिन इसमें दोस्तों हम लोग ये सारी चीज़ें नहीं रखेंगे। इसमें दोस्तों ये कलर यहाँ पे आ गया है। अब हमें सबसे पहले इसका बैकग्राउंड डिजाइन करना होगा और इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, पहले तो इस तरह का इमेज डाउनलोड करके यहाँ पे इंसर्ट करवाना होगा। आप यहाँ पे पीछे देख सकते हैं, ठीक है। तो इस पर मैं क्लिक करूँगा, इंसर्ट में जाऊँगा, पिक्चर में जाऊँगा और यहाँ से दोस्तों आप ऑनलाइन पिक्चर सेलेक्ट कर सकते हैं या तो आप दिस डिवाइस सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप अपने हिसाब से जो भी पिक्चर सेलेक्ट करना चाहें वैसा आप कर सकते हैं। तो मैं तो दोस्तों ये वाला पिक्चर यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है, लेकिन आप जो है बिल्कुल वैसा ही कर सकते हैं। लेकिन मैं दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट क्रिएट करूँगा। तो यहाँ से मैं ये वाला पिक्चर सेलेक्ट करूँगा और इसे मैं यहाँ पे इंसर्ट करवा दूंगा और इसे मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से रख दूंगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट करेंगे और पूरे स्लाइड के ऊपर दोस्तों हम लोग एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेंगे कुछ इस तरह से। और इसके अंदर दोस्तों हमें ये वाला कलर फिल करवाना है, क्योंकि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें जो है बिल्कुल ऐसा ही बैकग्राउंड दिया गया है। तो अब इसके ऊपर क्लिक करेंगे, फिर दोस्तों इसको सेलेक्ट करेंगे, सेव फॉर्मेट में, हाँ, सेव फॉर्मेट में जाएंगे, सेव फिल में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों ये वाला कलर इसमें डाल देंगे। शेप आउटलाइन में जाएंगे, नो आउटलाइन कर देंगे। बैकग्राउंड में जो इमेज है ये थोड़ा-थोड़ा दिख रहा है, बट मेरे केस में यहाँ पे बैकग्राउंड में जो पिक्चर है वो नहीं दिख रहा है। तो इसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट बनाएंगे। इसके लिए दोस्तों हम लोग इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और then दोस्तों हम लोग सेव फॉर्मेट में जाएंगे और सेव फॉर्मेट में जाने के बाद दोस्तों हम लोग यहाँ से ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, फील एंड लाइन, ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों फील वाले ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों इसकी ट्रांसपेरेंसी को थोड़ा सा बढ़ा देंगे कुछ इस तरह से। जब ये सारी चीज़ें हम लोग करेंगे तो दोस्तों हमारा जो इमेज है इस तरह से बैकग्राउंड में विजुअल होने लग जाएगा थोड़ा थोड़ा, ठीक है। अब इसमें हमें क्या डिजाइन करना है, ये नीचे वाला डिजाइन तैयार करना है। तो इसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, आ, इस वाले स्लाइड में आएंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ से हम लोग जो है एक शेप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप इस तरह से देख लीजिए और फिर दोस्तों आप इस तरह का शेप यहाँ पे बनाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। Flow chart page counter shape select कर लूँगा और उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे जो है कुछ इस तरह से इसे ड्रॉ कर लूँगा, कुछ इस तरह से, ठीक है। तो इसे यहाँ पे मैं देख लेता हूँ, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे और शेप फॉर्मेट में जाएंगे, रोटेशन में जाएंगे और इस तरह से इसे रोटेट कर लेंगे और उसके बाद इसे हम लोग यहाँ पे इस तरह से रख देंगे और then दोस्तों हम लोग इसे यहाँ पे कुछ इस तरह से रख देंगे।
अब यहाँ पे देखिए कुछ अलग तरह का है और यहाँ पे ये हमारा शेप कुछ अलग तरह का बन रहा है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसे यहाँ पे इस तरह से रखेंगे, थोड़ा सा और ऊपर लेकर के जाते हैं और इस पर राइट क्लिक करेंगे, एडिट पॉइंट में जाएंगे और ये वाला पॉइंट दोस्तों हमारा ऊपर नहीं रहेगा बल्कि ये वाला पॉइंट हमारा कुछ इस तरह से नीचे रहेगा, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं। फिर हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, एडिट पॉइंट में जाएंगे और ये जो है हमारा कुछ इस तरह से रहेगा, ठीक है। और फिर इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और इसे दोस्तों कर देंगे स्मूथ पॉइंट, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये डिजाइन धीरे धीरे बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से डिजाइन बन जाएगा। फिर दोस्तों इसे सेलेक्ट करेंगे और इसे दोस्तों हम लोग यहाँ पे कुछ इस तरह से रख लेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि करीब करीब हमारा जो है ये डिजाइन यहाँ पे तैयार हो गया है, ठीक है। फिर दोस्तों इसे सेलेक्ट करेंगे और सेव फॉर्मेट में जाएंगे, सेव फिल में जाएंगे और ये वाला कलर इसमें फिल करवा देंगे। सेव आउटलाइन में जाएंगे और यहाँ से नो आउटलाइन कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारा इस तरह से हो जाएगा। अब दोस्तों हमें यहाँ पे क्या डिजाइन करना है, यहाँ पे मैं देख लेता हूँ। यहाँ पे जो है कुछ इस तरह का बनाना है और यहाँ पे इस तरह का बनाना है। तो इसके लिए दोस्तों हम लोग यहाँ से शेप लेंगे, ठीक है। और यहाँ से दोस्तों ये वाला शेप मैं सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे दोस्तों मैं इस तरह से ये वाला शेप ड्रॉ कर लूँगा। शेप फिल में जा करके ये वाला कलर फिल करवा दूंगा, शेप आउटलाइन नो आउटलाइन कर दूंगा और कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाऊंगा और शिफ्ट को दबा करके दोस्तों इसकी साइज को थोड़ा सा मैं बढ़ा लूँगा कुछ इस तरह से। और इस तरह से मैं इसे रखूँगा तो ये हमारा कुछ इस तरह से यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये वाला डिजाइन, ये वाला डिजाइन यहाँ पे भी ये यूज हुआ है। तो ये डिजाइन दोस्तों कुछ इस तरह से बनता है। कई बार ऐसा होगा कि ये दोनों बिल्कुल बराबर रखने होंगे तो आप बराबर भी रख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों कुछ दूसरा बनाएंगे जो कि थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा। तो इन दोनों को सेलेक्ट करके कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बना लेते हैं, इसे यहाँ पे रख लेंगे। और उसके बाद दोस्तों हम लोग ये छोटा वाला को डिलीट कर देंगे और इसके ऊपर सेलेक्ट करके कंट्रोल डी से इतना ही साइज ले लेंगे, यानी कि दोनों को बराबर बराबर इस तरह से लेकर के इस तरह से बना लेंगे, ठीक है। और दोनों को दोस्तों एक साथ सेलेक्ट करेंगे, से फॉर्मेट में जाएंगे, अलाइन में जाएंगे, यहाँ से दोस्तों हम लोग बिल्कुल इसे मिडिल कर देंगे। तो ये इस तरह से हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये डिजाइन भी बन गया है और ये डिजाइन भी हमारा यहाँ पे बन चुका है। और ये जो डिजाइन रहेगा ये थोड़ा सा छोटा रहेगा। तो पहले दोस्तों मैं कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना लेता हूँ और फिर दोस्तों कंट्रोल और शिफ्ट एक साथ दबाएंगे और इस तरह से इसकी साइज को थोड़ा सा छोटा कर लेंगे। ओके, अब दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पे कुछ इस तरह का बटन बनाना है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं एक राउंड रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट करूँगा, इसके ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ से राउंडेड रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं कुछ इस तरह से ड्रॉ कर लूँगा। और इसकी कॉर्नर को दोस्तों अपने हिसाब से जितना राउंड रखना चाहें आप रख सकते हैं। और फिर दोस्तों हम लोग जो है इसमें कुछ इस तरह का कलर फिल करवा देंगे, शेप आउटलाइन में जाएंगे, नो आउटलाइन कर देंगे और शेप इफेक्ट में जा कर के दोस्तों आप इसमें जो है कोई प्रीसेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। या आप साइडों में जा कर के आप इस तरह से ये डाल सकते हैं। और फिर दोस्तों इसे हम लोग यहाँ पे रख देंगे। उसके बाद दोस्तों इन दोनों शेप को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बनाएंगे और फिर दोस्तों इसे पकड़ के यहाँ पे रख देंगे। अभी ये देखिए नीचे जा रहा है तो हम लोग क्या करेंगे, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और इसे कर देंगे ब्रिंग टू फ्रंट। और उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे रखेंगे तो ये बिल्कुल यहाँ पे ऊपर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये रेडी हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप इसमें जो भी लिखना चाहें आप लिख सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है रजिस्टर नाउ, तो दोस्तों यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रजिस्टर नाउ। और लिखने के लिए दोस्तों हम लोग यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स ऐड करेंगे और यहाँ पे दोस्तों लिख देंगे रजिस्टर नाउ. इस तरह से लिख देंगे रजिस्टर नाउ, इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से दोस्तों फॉन्ट साइज थोड़ा सा बढ़ा लेंगे अच्छे। उसके बाद दोस्तों हम लोग इसमें अपने पसंद का फॉन्ट अप्लाई कर देंगे, एंटर कर देंगे। और इसे दोस्तों बोल्ड करना चाहें तो आप इस तरह से बोल्ड कर देंगे और इसमें दोस्तों जो कलर है वो कलर इसमें ऐड करा देंगे और फिर दोस्तों इसकी साइज को इस तरह से एडजस्ट करके यहाँ पे रख देंगे। और इतना करने के बाद दोस्तों ये डिजाइन हमारा कुछ इस तरह से बन जाएगा। फिर साइड में क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों हमें यहाँ पे कुछ इस तरह का चीज़ें डिजाइन करना है, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों शेप को थोड़ा सा साइड में रख लेते हैं पहले, ठीक है। इसे मैं यहाँ पे रख लेता हूँ फिलहाल। तो इसमें दोस्तों ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपको क्या करना है, यहाँ से एक रेक्टेंगल टूल सेलेक्ट करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है कुछ इस तरह से एक रेक्टेंगल टूल सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों इसमें मैं क्या करूँगा, एक राउंडेड रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट करूँगा, ठीक है, जिसका कॉर्नर हम जो है चाहे तो थोड़ा सा राउंड भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से। और फिर दोस्तों शेप फिल में जाएंगे और ये कलर फिल किया हुआ है तो ये कलर फिल करवा देंगे। शेप आउटलाइन में जाएंगे, नो आउटलाइन कर देंगे। और फिर दोस्तों इसी का जो है एक डुप्लीकेट बनाएंगे, ठीक है, यहाँ पे ये वाला डिजाइन क्रिएट करने के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों मैं क्लिक करूँगा कंट्रोल डी से, इसका एक डुप्लीकेट बनाऊंगा और शेप फॉर्मेट में जा करके दोस्तों शेप फिल में जाऊंगा और यहाँ से कर दूंगा नो फिल। और उसके बाद दोस्तों शेप आउटलाइन में जाऊंगा और इसमें दोस्तों सेम यही कलर इसमें फिल करवा दूंगा। और then दोस्तों शेप आउटलाइन में जाऊंगा और इसकी विड्थ थोड़ा सा मैं यहाँ पे बढ़ा दूंगा कुछ इस तरह से, ठीक है। और फिर दोस्तों मैं इसे थोड़ा सा इधर बढ़ा दूंगा और थोड़ा सा मैं इधर बढ़ा दूंगा और उसके बाद दोस्तों मैं इसे थोड़ा सा यहाँ पे नीचे बढ़ा दूंगा कुछ इस तरह से।
तो ये हमारा जो है कुछ इस तरह का डिजाइन बन जाएगा, ठीक है। अगर आप इसे राउंड नहीं रखना चाहते हैं तो दोस्तों आप इसके ये जो येलो पॉइंट है इससे पकड़ के थोड़ा सा आप लेफ्ट साइड कर देंगे तो ये राउंडनेस इसका कम हो जाएगा। फिर दोस्तों इसके ऊपर क्लिक करेंगे, कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और फिर दोस्तों हम लोग यहाँ पे इसे रख देंगे कुछ इस तरह से और इसकी साइज को दोस्तों थोड़ा सा छोटा रखेंगे यहाँ पे कुछ इस तरह से। अच्छा, एक चीज़ और है, ये हमारा जो है थोड़ा सा और नीचे आना चाहिए, ठीक है। इसे मैं यहाँ पे रख लेता हूँ और फिर दोस्तों इसे मैं यहाँ पे रख दूंगा कुछ इस तरह से। और फिर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, आ, इसको सेलेक्ट करेंगे, शिफ्ट को दबा करके इसको ऊपर क्लिक कर देंगे तो दोनों सेलेक्ट हो जाएगा। से फॉर्मेट में जाएंगे, अलाइन में जाएंगे, यहाँ से सेंटर कर देंगे ताकि ये दोनों बिल्कुल एक दूसरे के सेंटर में आ जाए। फिर साइड में क्लिक करूँगा, फिर इसके ऊपर क्लिक करूँगा और उसके बाद दोस्तों मैं कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बना लूँगा, से फिल में जाऊँगा और इसमें दोस्तों मैं वाइट कलर फिल करवा दूंगा और फिर दोस्तों इसे मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से रख लूँगा। जैसे दोस्तों इन्होंने जो है येलो वाला सर्कल को थोड़ा सा नीचे रखा है, थोड़ा थोड़ा यहाँ पे ये साइडो जैसा दिख रहा है, सेम यही चीज़ें दोस्तों हम लोग भी यहाँ पे क्रिएट कर देंगे, ठीक है। फिर दोस्तों इसके ऊपर जो भी लिखना होगा आप यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स लेकर के इसके ऊपर लिख सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये चीज़ें लिखने के लिए, ठीक है, यहाँ पे टाइटन 2.0 लिखा हुआ है तो इसके ऊपर हम लोग जो है टाइटन 2.0 लिखेंगे, लेकिन इसे दोस्तों थोड़ा सा और नीचे लेकर के आना होगा। और यहाँ पे दोस्तों आप जो है एग्जाम का नाम लिख दीजिए, ठीक है। आप यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे जो है कोई बैच का नाम लिख सकते हैं, क्लास का नाम लिख सकते हैं, जो भी लिखना चाहें आप वो चीज़ें आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं टेक्स्ट बॉक्स लूँगा और यहाँ पे दोस्तों मैं इस तरह से टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ कर लूँगा और यहाँ पे मैं लिख दूंगा T I T A N Titan और उसके बाद दोस्तों मैं लिख दूंगा टू पॉइंट ओ और इसे मैं कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करूंगा और यहाँ से दोस्तों मैं फॉन्ट साइज 8080 रख करके एंटर कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग इसमें अपने पसंद का फॉन्ट अप्लाई कर दे, फॉन्ट अप्लाई कर देंगे और यहाँ से इसे बोल्ड कर देंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग इसे रख देंगे, ठीक है। और इसमें दोस्तों ये वाला कलर है तो इसमें ये वाला कलर इसमें अप्लाई कर देंगे। थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं तो बिल्कुल यही कलर है। अब दोस्तों हम इसे थोड़ा सा और अट्रैक्टिव बना सकते हैं। इसे मैं थोड़ा सा पहले छोटा कर लेता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरह से। तो उसके बाद दोस्तों सबसे पहले मैं इसका कलर थोड़ा सा वाइट रख लेता हूँ और फिर मैं कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बना लूँगा और फिर दोस्तों यहाँ से मैं फॉन्ट कलर में जाऊँगा और ये कलर इसमें अप्लाई कर दूंगा और इसके ऊपर दोस्तों हम लोग जो है कुछ इस तरह से रख देंगे। तो ये जो है थोड़ा सा इससे ज़्यादा बेहतर लग रहा है। यहाँ पे दोस्तों ये चीज़ें हमें लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इन्होंने ये चीज़ें लिखा है, बट हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो लिख सकते हैं, ठीक है। ये टाइटन 2.0 नहीं लिख करके आप यहाँ पे कुछ और लिख सकते हैं।
और कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग यहाँ पे लिख देंगे टॉप हंड्रेड, मतलब इसी का डुप्लीकेट बना करके और इसका कलर चेंज करके और उसके बाद दोस्तों इसके ऊपर रख करके कुछ इस तरह से कर देंगे। तो हम लोग अपनी चीज़ें लिख रहे हैं, अपनी चीज़ें बना रहे हैं, इनकी चीज़ों को हम लोग कॉपी नहीं कर रहे हैं, ठीक है। सिर्फ design को कॉपी कर रहे हैं, बाकी यहाँ पे जो मैटर होगा वो हमारा खुद का होगा। तो इस तरह से कर लेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आप जो है लिख सकते हैं डेली करंट अफेयर्स, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं इस तरह से और इसकी साइज को थोड़ा सा बोल्ड कर देंगे और यहाँ से दोस्तों इसकी कलर को कर देंगे वाइट और फिर दोस्तों हम लोग जो है इसे यहाँ पे रख देंगे, ठीक है। इसका साइज थोड़ा और बढ़ सकता है तो इसे मैं पहले यहाँ तक इसे रख लेता हूँ और फिर दोस्तों यहाँ से हम लोग इसका जो है फॉन्ट साइज थोड़ा सा बढ़ाएंगे। थोड़ा सा इसे मैं और इधर रख लेता हूँ और इसको थोड़ा सा और इधर रख लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से इसे मैं मिडिल कर दूंगा और इसका जो फॉन्ट कलर है दोस्तों ये वाला है, तो ये वाला यहाँ पे मैं रख दूंगा। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा thumbnail बनने लग जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों आप जो है तारीख डेट लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप जो है इस तरह से टेक्स्ट बॉक्स एक इंसर्ट करवा देंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। और फिर दोस्तों आप क्या करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे। इंसर्ट में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मिलेगा डेट एंड टाइम, आपको ये सेलेक्ट कर लेना है। फिर दोस्तों आप यहाँ से लैंग्वेज जो है सेलेक्ट कर देंगे हिंदी और फिर दोस्तों आप यहाँ से ये वाला फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। या तो आप ये वाला फॉर्मेट सेलेक्ट कर सकते हैं, ग्यारह फरवरी आज है ग्यारह फरवरी दो हज़ार तेईस, तो आप यहाँ पे ये वाला फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से अपडेट ऑटोमेटिकली पे चेक टिक लगा देंगे और ओके कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ इस तरह से डेट तारीख आ जाएगा, इसे सेलेक्ट करेंगे। हम टैब में जा करके दोस्तों इसे थोड़ा सा फॉर्मेटिंग कर लेंगे कुछ इस तरह से और इस तरह से दोस्तों हम लोग इसे रख देंगे। और then दोस्तों इसमें जो कलर अप्लाई किया गया है सेम वही कलर दोस्तों इसमें हम लोग भी अप्लाई कर देंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों इसमें अच्छा सा फॉन्ट लगाना ज़रूरी है। तो इस तरह से हम लोग इसमें अपना पसंद का फॉन्ट लगा देंगे, ठीक है, कुछ इस तरह से। और ये वाला कलर इसमें अप्लाई किया हुआ है तो ये कलर अप्लाई कर देंगे और इसकी साइज को थोड़ा सा कम कर लेते हैं और यहाँ से इसे बोल्ड कर देंगे। इसे दोस्तों इटैलिक करना चाहें तो आप इस तरह से कर सकते हैं और इसे दोस्तों आप यहाँ पे रख सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आप लाइव क्लासेस या कुछ लिख सकते हैं और यहाँ पे दोस्तों टीचर का नाम लिख देते हैं हम लोग और यहाँ से दोस्तों इसे मिडिल कर देंगे। तो ये दोस्तों ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और फिर दोस्तों यहाँ पे हमें क्या लिखना है वो चीज़ें यहाँ पे आप लिख सकते हैं, ठीक है। और ये design कैसे बनाना है ये भी दोस्तों मैं बता देता हूँ। यहाँ से राउंडेड रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट करेंगे कुछ इस तरह से बना लेंगे और इसकी कॉर्नर को दोस्तों कुछ इस तरह से राउंड कर लेंगे। और फिर दोस्तों इसमें जो है आ, कौन सा कलर फिल किया हुआ है वो कलर इसमें दोस्तों हम लोग फिल करवा देंगे। इसे सेलेक्ट करेंगे, सेप फॉर्मेट में जाएंगे और ये कलर दोस्तों हम लोग इसमें फिल करवा देंगे। शेप आउटलाइन में जाएंगे, नो आउटलाइन कर देंगे और शेप इफेक्ट में जा करके शैडो में जाएंगे और ये वाला शैडो दोस्तों हम लोग इसमें इफेक्ट अप्लाई कर देंगे। फिर दोस्तों कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और इसे दोस्तों यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। इसकी साइज को थोड़ा सा इस तरफ रखेंगे और फिर दोस्तों शैडो इफेक्ट में जाएंगे, ठीक है। हाँ, शेप फॉर्मेट में रहते हुए शेप इफेक्ट में जाएंगे, शैडो में जाएंगे और यहाँ से इस तरफ शैडो अप्लाई कर देंगे और इसका कलर दोस्तों हम लोग थोड़ा सा चेंज कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं शेप फॉर्मेट में जाऊंगा और इसका जो कलर है ये है वाइट, तो यहाँ पे मैं वाइट रख दूंगा। अच्छा, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये जो है थोड़ा सा अलग ही डिजाइन बन गया है। इनका देख सकते हैं यहाँ पे कुछ अलग है और हमारा जो डिजाइन बना है वो थोड़ा सा अलग बना है। तो इसे दोस्तों हमें सही करना पड़ेगा, तो इसके लिए हम लोग इसे नीचे रखेंगे। यहाँ से जो है एक रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट करेंगे और इसके ऊपर इस तरह से ड्रॉ कर देंगे, ठीक है, कुछ इस तरह से। और फिर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों शेप को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद उसके बाद दोस्तों हम लोग शेप फॉर्मेट में जाएंगे और उसके बाद मर्ज शेप में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों सब सब्सट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है, यहाँ से सब्सट्रैक्ट कर देंगे तो ये हमारा इस तरह से कट जाएगा। और फिर दोस्तों हम लोग इसको सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद होम टैब में जाएंगे, यहाँ से दोस्तों रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग जो है इसके ऊपर एक रेक्टेंगल शेप ड्रॉ कर लेंगे। और then दोस्तों हम लोग इन दोनों को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, शेप फॉर्मेट में जाएंगे, मर्ज शेप में जाएंगे और यहाँ से सब्सट्रैक्ट कर देंगे। और उसके बाद दोस्तों अब हम लोग जो है यहाँ पे इस तरह से रख देंगे तो सेम वही डिजाइन दोस्तों हमारा यहाँ पे ये बन जाएगा। फिर दोस्तों इन दोनों को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, शेप फॉर्मेट में जाएंगे, अलाइन में जाएंगे, यहाँ से सबसे पहले मिडिल कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना देंगे और उसके बाद दोस्तों अब हम लोग जो है इसे यहाँ पे रख सकते हैं। ये बहुत बड़ा हो गया है तो हम लोग कंट्रोल शिफ्ट दबाएंगे और इसकी साइज को दोस्तों कुछ इस तरह से छोटा कर लेंगे। इसकी चौड़ाई को बढ़ाना है तो आप इस तरह से इसकी चौड़ाई को बढ़ा सकते हैं और उसके बाद आप इसे यहाँ पे रख सकते हैं। और फिर दोस्तों इसमें आपको जो भी लिखना है आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और उसके बाद थोड़ा सा स्पेस दे दूंगा और यहाँ पे लिख दूंगा मित्रा, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें भी दोस्तों आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और इस साइड से दोस्तों हम लोग इसे सेलेक्ट करेंगे और इसका फॉन्ट कलर यहाँ पे चेंज कर देंगे। और फिर दोस्तों यहाँ पे जो है सभी को कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से दोस्तों फॉन्ट साइज इस तरह से बढ़ा लेंगे। और then दोस्तों हम लोग इसे सही से एडजस्ट करके यहाँ पे रख देंगे। अब ये थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है तो हम लोग यहाँ से थोड़ा फॉन्ट साइज छोटा कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से इसे मिडिल कर देंगे इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिख सकते हैं, ठीक है। ये वाला जो डिजाइन हमने बनाया है, आप चाहें तो दोस्तों आप यहाँ पे इसे लगा सकते हैं कुछ इस तरह से। और इसे सेलेक्ट करके दोस्तों आपको क्या करना है, सेव फॉर्मेट में जाना है, रोटेशन में जाना है और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे इसे इस तरह से रोटेशन करा लेंगे और इसको दोस्तों आप यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये डिजाइन दोस्तों आपका जो है थंबनेल का क्रिएट हो गया है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना इमेज लगा देना है। इसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इंसर्ट टैब के ऊपर क्लिक करेंगे, पिक्चर के ऊपर क्लिक करेंगे, दिस पीसी सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग उस फोल्डर में जाएंगे जहां हमने अपना इमेज रखा है और यहाँ पे दोस्तों हम लोग इमेज को सेलेक्ट करेंगे और इसे दोस्तों हम लोग यहाँ पे इस तरह से रख देंगे, ठीक है, कुछ इस तरह से। और फिर दोस्तों हम लोग यहाँ से कलर ऑप्शन में जा करके चाहे तो हम अपना जो इमेज कलर है इसे चेंज कर सकते हैं। या तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इसे सेलेक्ट करेंगे और इसे दोस्तों थोड़ा सा और ऊपर लेकर के जाएंगे और देन दोस्तों हम लोग जो है इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करेंगे और इसे भी पकड़ के दोस्तों हम लोग थोड़ा ऊपर रख लेंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से ये डिजाइन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे कुछ लिखना चाहें तो आप यहाँ पे कुछ और भी लिख सकते हैं, जैसे इन्होंने ये चीज़ें लिख रखा है। और इस डिजाइन को दोस्तों मैं सेलेक्ट करके कंट्रोल डी से यहाँ पे इसका डुप्लीकेट बना करके और इसकी साइज को थोड़ा सा इस तरह से बढ़ा करके इसे दोस्तों यहाँ पे मैं कुछ इस तरह से रख दूंगा। तो ये डिजाइन दोस्तों हमारा जो है तैयार हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना लेंगे और उसके बाद दोस्तों इसे आप जहां भी रखना चाहें आप इस तरह से रख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपका जो है फिजिक्स वाला जैसा थंबनेल बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, इसे एक्सपोर्ट कर लेना है। एक्सपोर्ट करने के लिए दोस्तों आपको फाइल के ऊपर क्लिक करना है। देन दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सपोर्ट, आपको एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। चेंज फाइल के ऊपर दोस्तों क्लिक कर लेना है और देन दोस्तों आप यहाँ से पीएनजी फॉर्मेट सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से डेस्कटॉप सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप इसका जो भी नाम देना चाहें थंबनेल, ठीक है, आप इसका जो भी नाम देना चाहें आप इस तरह से इसका नाम दे देंगे और सेव के ऊपर क्लिक करके दोस्तों आपको जस्ट दिस वन कर देना है। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है फिजिक्स वाला जैसा थंबनेल क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप दोस्तों कि इस वीडियो में मैंने जो भी चीज़ें आपको बताया है, सिखाया है, समझाया है, आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो, ये tutorial पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर आप EdTech Mitra चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। तो बस दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट tutorial में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।